नमस्ते दोस्तों, ओल्ड इज गोल्ड में आपका स्वागत। स्वास्थ्य संबंधी चर्चा के अंदर आज मैं आपको घरेलू चाय, देखिए हम चाय पिलाने का भी शौक रखते हैं, आपको हम घरेलू चाय पिलाएँगे। ये जो आप बाजार की चाय पीते हैं ये बिल्कुल खराब चाय पीते हैं और ये शरीर को कितना नुकसान करती है जिसकी कोई मिसाल नहीं। चाय के पत्ती के अंदर जो सबसे रद्दी से रद्दी बाग के अंदर जहां चाय पैदा होती है, आसाम के अंदर, दक्षिण के अंदर, कहीं जगह जहां दार्जिलिंग के अंदर जहां चाय पैदा होती है, तो जो अच्छी से अच्छी जो क्वालिटी सुपर होती है वो सुपर क्वालिटी विदेश में चली जाती है। उस चाय का भाव है करीब, मैं आपको बता नहीं सकता, करीब बीस तीस हजार रुपए किलो पर केजी का भाव है उस चाय का। उसको चाय कहते हैं। नंबर वन की चाय तो फॉरेन चल जाती है और नंबर दो तीन की जो बाद में बचती है तो जो बड़ी कंपनियां हैं जैसे ब्रुक बॉन्ड है और है लिप्टन शिप्टन, दुनिया भर के नाम है, तो वो सेकंड का माल है वो खरीदते हैं और आपको हमको बेचते हैं। उसके बाद जो और कचरा बचता है जो फेंकने लायक होता है चाय कंपनियों के लिए, फेंकने लायक जो कचरा होता है वो कचरा खुली चाय के रूप के अंदर यहां आसपास के जो लोकल आदमी हैं वो उसका बिजनेस करते हैं। कोई आसाम की चाय करके बेचते हैं, कोई दार्जिलिंग टी कह करके बेचते हैं, कोई क्या मालूम क्या क्या नाम रख करके और अट्रैक्टिव सुंदर पैकिंग के अंदर आपके सामने पेश करते हैं और बाकायदा रंग आता है, टेस्ट आता है, इसमें कोई दो राय नहीं। और आप भी पीते हैं और देखिए मैं भी पीता हूं, किया क्या जाए, जो मिलती है वही तो पीनी पड़ेगी। तो ऐसी चाय पीने से शरीर के अंदर भूख मंद होती है, सबसे पहले भूख मारी जाती है और भूख कम होने के बाद शरीर के अंदर सारी तकलीफें होती है। इसके अलावा अनिद्रा होती है, नींद नहीं आती, जो ज्यादा चाय पीते हैं उसे नींद नहीं आती। तो चाय का मतलब ये नहीं कि, कि चलो चाय हो जाए, इस बहाने आप सात आठ कप चाय पी लो, ये गलत है। आप घर पे एक चाय सुबह पी लीजिए, एक दोपहर को, एक रात को, ज्यादा से ज्यादा दो से तीन चाय, इससे ज्यादा बिल्कुल नहीं, और वो जैसी भी मिलती है। लेकिन हम कोशिश ये कर रहे हैं कि उसका अल्टरनेट क्या है।
तो आज मैं आपको आयुर्वेदिक <clears throat> चाय आयुर्वेदिक चाय का नुस्खा दूँगा। ये आयुर्वेदिक चाय आप अगर पिएँगे तो आपकी दो चार दिन के अंदर उस चाय से लत छूट जाएगी और एक आपको अमृत के समान चाय मिलेगी जो आपके शरीर को कितना फ़ायदा करेगी, ये मैं आपको अभी बताऊँगा। सबसे पहले ये 11 कंटेंट्स की जो चाय है, इसका मैं आपको स्लाइड सामने कर देता हूँ। आप आराम से इसको नोट कीजिए। मैं नज़दीक से यूँ करता हूँ, नीचे से ऊपर, और देख लीजिए, कोई जल्दी नहीं है, नोट कर लीजिए। हाँ, ये 11 कंटेंट्स हैं। अब मैं बोलता हूँ इसको। देखिए, सौंफ सौंफ 100 ग्राम, बड़ी इलायची 30 ग्राम, ब्राह्मी 30 ग्राम, बनकशा 20 ग्राम, लाल चंदन 100 ग्राम, मुलहटी 30 ग्राम, सौंठ 20 ग्राम, काली मिर्च 20 ग्राम, तुलसी के पत्ते सूखे हुए का पाउडर 150 ग्राम, मजीठ 30 ग्राम और घर में खाने वाला धनिया 150 ग्राम। बस ये 11 कंटेंट्स मैं एक बार और रिपीट कर देता हूँ। सौंफ 100 ग्राम, बड़ी इलायची 30 ग्राम, ब्राह्मी 30 ग्राम, बनकसा 20 ग्राम, लाल चंदन 100 ग्राम, मुलहट्टी 30 ग्राम, सौंठ 20 ग्राम, काली मिर्च 20 ग्राम और तुलसी के सुखाए हुए पत्तों का पाउडर 150 ग्राम, मजीठ 30 ग्राम और धनिया 150 ग्राम में 11 कंटेंट्स हुए और लगभग पाँच छह सौ ग्राम वज़न होता है। तो इन सबको आपको कुछ नहीं करना, इन सबको कूट पीट के पाउडर बना के और एक डिब्बे में रखे, उसमें लिख दीजिए आयुर्वेदिक चाय। और आप चाय की पत्ती एक या दो चम्मच डालते हैं तो जितनी चाय की पत्ती डालते हैं उतनी आप इसकी डालें। इसकी चाय आप दिन में तीन बार पी सकते हैं, सुबह पी सकते हैं और शाम को पी सकते हैं और रात को पी सकते हैं। एक और बात मैं बता देता हूँ, जिनको हृदय रोग है और हाई ब्लड प्रेशर है तो वो इसके अंदर 50 ग्राम 50 ग्राम अर्जुन की छाल का पाउडर इसके अंदर मिक्स कर दें।
और वैसे भी अगर आप सब कर दें तो कोई हर्ज वाली बात नहीं है, क्योंकि अर्जुन अर्जुन के अंदर हार्ट को ताकत देने की महान शक्ति होती है। तो 50 ग्राम इसके अंदर अर्जुन का पाउडर आप और प्लस कर लें तो 11 प्लस एक, 12 कंटेंट्स इसके हो गए। ये चाय आपको क्या क्या फायदा करेगी ये मैं आपको बता देता हूं। इसके अंदर जो सौंफ है ये शरीर के अंदर तरी लाती है। बड़ी इलायची के अंदर अनेक गुण होते हैं। ब्राह्मी आपके दिमाग को ताकत देती है। बनकसा आपको खांसी जुकाम इस तरह का होता है उसको ठीक करती है। लाल चंदन की तासीर बहुत ठंडी होती है। मुलट्ठी आपके जुकाम को और आपके धातु को बढ़ाएगी और जुकाम को घटाएगी। सौंठ सौंठ आपके शरीर के अंदर पाचन तंत्र को ठीक करेगी। काली मिर्च भी पाचन तंत्र को ठीक करेगा और आपका वीर्य बढ़ाएगा। तुलसी के पत्ते वल्ले वल्ले तुलसी के पत्ते आपके शरीर के अंदर इसका कस जाएगा तो कोई भी वायरल आपको बीमारी नहीं होगी। मजीठ मजीठ रक्त को शुद्ध करने वाली चीज है और धनिया धनिया आपके पेट को शीतल रखेगा। और अर्जुन छाल का पाउडर 50-60 ग्राम आप डाल देवें तो आपकी ये चाय बहुत प्यारी होगी। और इस चाय के अगर रिजल्ट नहीं आए तो आप मुझको कुछ भी कह सकते हैं। और आप इसके अलावा मेरा ये वीडियो हर जगह फॉरवर्ड करें कि ये चाय जो बाजार के अंदर आती है, हम लोग जो काम में लेते हैं, इसको बंद कीजिए और ये घरेलू चाय शुरू कर दीजिए। ये बच्चों को दे सकते हैं, बूढ़ों को दे सकते हैं, किसी भी आयु वाले को दे सकते हैं। इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं। चाय की जगह ये डालें, बाकी दूध और जो आपकी इच्छा पानी वो जो पड़ता है जो पड़ता ही है। तो दोस्तों आज मैंने आपको आयुर्वेदिक चाय के बारे में बताया और ये जो बाजार की चाय ये सेहत के लिए अच्छी नहीं। और आपको चाय पीने का शौक है तो दो तीन चाय जो मैंने अभी बताई ये पीजिए और मेरे वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks.